नमस्कार दोस्तो, अपनी नफरती डिबेट्स और प्रोग्रेम में जनता को आपस में लडाने वाली गोधी मीडिया अब खुद आपस में भीड़ गई है जरा इस फोटो को गौर से देखे, देखे कैसे एक निउस चानल के डिबेट में तू तू मैं में हो रही है लाइब शो के दोरान डिबेट में आए महमान और आंकर आपस में भीड़े हुए है दोस्तों ये विडियो एक ऐसे गोधी मीडिया चानल का है जो चाटू कारता में गोधी मीडिया के लिस्ट में अब टॉप पर पहुँच चुका है यह सीन सीनियर आंकर नविका कुमार के डिबेट शोका है यहाँ पर नविका कुमार के साथ वरिष्ट पत्रकार आशुतोष, आनंद रंगनाथन और बीजेपी प्रवक्तार रादिका खेडा जो पहले कॉंग्रूस में प्रवक्ता थी अब बीजेपी में शामिल हो गई है, वो भी यहाँ पर मौझूद थी दरसल टाइमस नौ पर खत्रे में लोकतंत्र को लेकर एक बहांस चल लई थी लेकिन यहाँ पर एक दूसरे की इज़त, एक दूसरे का गिरेबान ही खत्रे में आ गया मेंस के दौरान सीनियर जॉनलिस्स आशुतोष और ए रंगनातन अगल बगल खड़े हुए थे यानि दूसरे के साथ में खड़े हुए थे लगबग, तबी थोड़ी सी गेमा गेमी के बीच में रंगनातन अशुतोष को लेकर सडक चाप कहने लगए जिसके बाद रंगनातन के शब्द पर आशुतोष ने भी काफी तगड़ी तरीके से जवाब दे दिया आशुतोष बताते हैं कि ये लोग पूरी डिबेट में लगातार उनको टारगेट करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन इसके बाद भी रंगनातन लगतार आशुतोष को जाहिल I am not your dad आजा आजा जैसे शब्द बोल बोल कर बोल बोल कर उनको उकसाने की कोशिश करते नहें और एक दूसरे में भीडे रहे मतलब दोस्तो लाइव शो में लगतार रंगनातन आशुतोष को बुरा भला कहते रहे उनको उकसाते रहे लेकिन हैरानी की बात यह है कि एक तो इस तरीके की वरिष्ट पत्रकार को बेईज़त किया जा रहा था इसके बावजून भी शोकी होस नविका कुमार चुप रहे हैं लेकिन हो कुछ नहीं रहा था रंगनातन बेज़ती करे जा रहे थे लगातार और नविका बहुत ही धीले अंदाज में यहां पर शोकी होस्ट बनीवी नजर आ रही थी पूरी तरीके से रेफरी वाला अंदाज दिखाने की कोशिश कर रही थी पर कर कुछ भी नह पर देखें सोचिए दोस्तों यह सिधी है गोदी मीडिया की गोदी मीडिया अपने शो में वरिष्ट पत्रकार की बेज़्यती कर रहा है और फिर उसे मसाला बनाकर टीयार्पी लेने की पूरी कोशिश में लगा हुआ है टीयार्पी बढ़ाने का भूस्त इस कदर सवार ह हो चुका है कि अगर नविका कुमार चाती तो लडाई को कंट्रोल कर सकती थी कैमरा बंद करवा सकती थी या फिर रिकॉर्डिंग से उसे हटा सकती थी लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया उल्टा उसी पार्ट को यानि लडाई वाले पार्ट को पूरी तरीके से करके उसे अपना प्रोमो बना दिया और उसी लडाई से जनता को अपना शो दिखाने के लिए बुलाने लगे सोचिए दोस्तों ट्यारपी की गोधी मीडिया को इस कदर भूख है कि जो पत्रकारता की मर्यादा होती है जो एथिक्स होती है वो भी ये बड़े मेंस्ट्रीम मीडिया भूल चुका है चाटुकारता के चकर में ट्यारपी की भूख में ये सब कुछ भूल चुके हैं अब दोस्तों इस लडाई पर जनता क्या कह रही है वो भी हम आपको बता देते हैं आनंद प्रक्राश लिखते हैं कि ट्यारपी के लिए ये किसी भी घटिया पने प पर उतर आएंगे लाइफ शो में ऐसा होता तो ठीक था लेकिन ये विडियो डाल करके लड़ाई दिखाने के लिए उत्सा रहे हैं तू तू मैं मैं दो कौडि का आदमी देख लेने की धमकी ये सब न्यूस चानल में हो रहा है इसके अलावा प्रिया सिंग कह रही है कि ल अगर आप किसी को अपने लाइफ शो में मुला रहे हैं तो कम से कम कुछ मरियादा तो रखिए और अगर मरियादा रख नहीं सकते इस तरीके के लड़ाई होती भी है तो गोदी मीडिया को ये समझना चाहिए कि इसे इस तरीके से मसाला बनाकर जनता के सामने ना परोसा ज रहे हैं इस पर आपकी क्या राया है में कमें सेक्शन लिखकर जरूर बताएगा ये ख़बर आप उल्टच वश्मा यूसी पर देख रहे हैं नमस्कार